2020 के इस मानसून सेशन में कई ऐसे बिल पास हुए हैं जिसका विरोध हो रहा है। इन्हीं में से एक बिल है FCRA ACT 2020, जिसका देश की NGOs और अपोजिशन पार्टीज काफ़ी विरोध कर रही है। तो आज के इस वीडियो में जानेंगे FCRA ACT क्या है, इसके हिस्ट्री के बारे में और साथ ही जानेंगे कि सरकार ने इसमें क्या-क्या बदलाव किया है। तो इस Topic को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा। FCRA यानी कि Foreign Contribution Regulation Act, यह देश में होने वाली foreign donation को रेगुलेट करने के लिए स्टैब्लिश किया गया है ताकि ये देश की जो internal security या आंतरिक सुरक्षा है उसको हार्म ना पहुंचाए। इसे सबसे पहले 1976 में लाया गया था। 2010 में पहली बार इसे अमेंड किया गया। FCRA देश के जितने भी Association हैं, ग्रुप्स हैं, NGOs हैं, उन सब पर एप्लीकेबल है जो कि foreign donation को रिसीव करती है। इसीलिए ये NGOs के लिए ज़रूरी है कि वो FCRA के तहत रजिस्टर्ड हो। एक बार registration करा लेने से यह पाँच साल तक के लिए मान्य रहता है, फिर इसको टाइम टू टाइम रिन्यूएबल कराया जा सकता है, यह देखते हुए कि एनजीओ सभी नियमों का पालन कर रही है। Registered association social, educational, religious, economic और कल्चरल पर्पस के लिए डोनेशन रिसीव कर सकती है। 2015 में Ministry of Home Affairs ने NGOs के लिए ये रिक्वायर कर दिया इस बात की जिम्मेदारी लेने की कि foreign donation से और इनके द्वारा जो विदेश से पैसा लिया जा रहा है उससे देश की सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी पर प्रभाव नहीं पड़े। तो ये था FCRA ACT क्या है। आइए बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या बदलाव हुए हैं। सबसे पहला बदलाव इसमें ये हुआ है कि अब NGOs foreign donation का 20% से ज़्यादा एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस के रूप में खर्च नहीं कर सकती है। अभी ये लिमिट 50% तक है। नए FCRA कानून के अकॉर्डिंग NGOs के पास अब ये पावर नहीं होगा कि वो foreign donation के पैसे को किसी और ऑर्गेनाइजेशन में ट्रांसफ़र कर सकें। इसके अलावा अब FCRA certificate के रिन्यूअल प्रोसेस में आधार कार्ड के नंबर को मैंडेटरी बना दिया गया है। अंडर FCRA ACT 2020 में कोई भी पब्लिक सेक्टर, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन और कोई भी government control organisation foreign donation पाने का अधिकारी नहीं होगा। साथ ही सेंट्रल गवर्नमेंट अब NGOs को अपना FCRA certificate वापस देने के लिए परमिशन भी दे सकती है। तो ये सब कुछ इम्पॉर्टेंट अमेंडमेंट थे जो सरकार ने FCRA ACT 2020 में किए हैं। I hope आपको ये वीडियो समझ आया होगा। अपना समय देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।